दोस्तों, जब भी India पाकिस्तान के बॉर्डर क्लैशेस की बात आती है, खासकर लाइन ऑफ कंट्रोल के कंटेक्स्ट में, तो उस केस में दो प्रकार की चीजें हमारे सामने आती। एक तो होते हैं सीज फायर वॉयलेशन, एक होते हैं infiltration attempt. Cease fire violation में क्या होता है कि जो शांति स्थापित करने को बोला गया है लाइन ऑफ कंट्रोल पे, जिसमें India वाले भी बंदूकें नहीं चलाएंगे, पाकिस्तान वाले भी बंदूकें नहीं चलाएंगे, अगर ये बंदूकें चलनी शुरू हो जाएं तो उसको बोला जाता है सीज फायर वॉयलेशन, मतलब शांति को आपने भंग कर दिया। दूसरा होता है इन्फिल्ट्रेशन, मतलब पाकिस्तान की तरफ से आतंकवादियों को इंडियन साइड ऑफ कश्मीर में भेजने की कोशिश की जा रही है, तो इसको बोलते हो इन्फिल्ट्रेशन। चीजें तब ज्यादा खतरनाक हो जाती हैं जब आपका सीज फायर वॉयलेशन और इन्फिल्ट्रेशन दोनों साइमल्टेनियसली होते हैं। तो यहां पे क्या होता है कि पाकिस्तान की तरफ से बहुत तेजी से गोलाबारी भी हो रही होती है, बंदूकें चल रही होती हैं, और at the same point of time इस बंदूक चलने के बीच में ही कुछ आतंकवादियों को चुपके से India की साइड पे घुसेड़ने की कोशिश की जाती है। अब इस साल सीज फायर वॉयलेशंस ऑलमोस्ट रुक गए हैं। फरवरी 2021 में India और पाकिस्तान के बीच में एक बैक एंड ट्रूस हो गया था, जिसको मोस्ट प्रॉब्ली यूएई ने ब्रोकर किया था। पाकिस्तान के ऊपर इस समय पे इंटरनेशनल प्रेशर बहुत ज्यादा है, वो लोग ग्रे लिस्ट में हैं, ग्रे लिस्ट से बाहर निकलना चाहते हैं। पोटेंशियली टेररिस्ट एक्टिविटीज में वो अभी अपने आप को दुनिया के सामने दिखाने के लिए इन्वॉल्व नहीं कर रहे हैं। उसके बावजूद पाकिस्तानी साइड से इन्फिल्ट्रेशन की पूरी कोशिश की जा रही है India के अंदर। और रिसेंटली ही एक पाकिस्तानी टेररिस्ट को इंडियन फोर्सेस ने पकड़ लिया है, जिसका नाम है बाबर अली पात्रा। पाकिस्तानी साइड का जो पंजाब है उसमें ओखरा डिस्ट्रिक्ट का है, उसी डिस्ट्रिक्ट का है जिस डिस्ट्रिक्ट का अजमल कसाब था। अब ये पर्टिकुलर न्यूज हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्यों हो जाती है? देखिए, आज 28 सितंबर को ये न्यूज आपको मिल रही है। 28 सितंबर को मैं रिकॉर्ड कर रहा हूं, हो सकता है 29 सितंबर को सुबह आप इसे देख रहे हो। तो ये आर्टिकल जो मैं आपको यहां पे दिखा रहा हूं, अगर आप इस आर्टिकल की डेट देखोगे तो it is of somewhere around twenty first of September. Twenty first of September में एक रिपोर्ट सामने आई थी कि indianarmy का एक बहुत बड़ा ऑपरेशन चल रहा है एक इन्फिल्ट्रेशन अटेम्प्ट को जम्मू एंड कश्मीर में रोकने के लिए। इस समय पे एक न्यूज फैली 21 सितंबर के लगभग, कहां पे, उरी सब सेक्टर में, कि भैया पाकिस्तान की तरफ से 6 इन्फिल्ट्रेटर्स इंडियन साइड पे घुस आए हैं। तो जो नॉर्थ कश्मीर का उरी सब सेक्टर था वहां पे इंटरनेट वगैरह ब्लॉक कर दिया गया और एक मेजर आप कह सकते हो कॉम्बिंग ऑपरेशन चलाया गया यहाँ पे हमारी आर्म्ड फोर्सेस के द्वारा। कई घंटों तक चला था ऑपरेशन, ऐसा कहा जा रहा है कि हफ्ते भर तक चल रहा था। और अभी इसी ऑपरेशन के तहत यहाँ पे एक पाकिस्तानी टेररिस्ट को पकड़ लिया गया है। अब इसकी इंपॉर्टेंस क्यों हो जाती है और ओवरऑल ये ऑपरेशन चलाया क्यों जा रहा है? आपको उरी अटैक्स याद होंगे दोस्तों।
उरी अटैक्स में क्या हुआ था कि भाई ये दिन था आपका, ये काला दिन था 18 सितंबर 2016 का। 18 सितंबर 2016 को चार पाकिस्तानी आतंकवादी घुस जाते हैं हमारे मिलिट्री कैंप्स में जो कि उरी में था, और ओवरऑल हमारे 17 जवान को मार देते हैं। हमारे 17 जवान उस समय पे टेंट में सो रहे थे। सुबह साढ़े पांच बजे ये अटैक हुआ। एक उरी नाम की जो मूवी आई है उसमें इसको दिखाया भी गया है। ओवरऑल इस अटैक के बाद India की तरफ से रिस्पॉन्स आया, बहुत ही प्रॉम्प्ट रिस्पॉन्स था। ये रिस्पॉन्स किया 29 सितंबर 2016 को जब India की तरफ से सर्जिकल स्ट्राइक की गई। अब बात यह कि 18 सितंबर को ये जो उरी अटैक हुआ था, शायद इसकी पांचवी वर्षगांठ बनाने के मूड में थे आतंकवादी, इसलिए बहुत मैसिव स्केल पे ये जो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर है और जो India वाला कश्मीर है, इसमें अब देखिए कश्मीर तो पूरा का पूरा India का है, लेकिन हमारे एक बहुत बड़े इलाके में पाकिस्तान ने इलीगली कब्जा कर रखा है और लग रहा है कि जल्दी इलाका हमारी तरफ नहीं आने वाला है। इस पर्टिकुलर फिगर में थोड़ा क्लियर नहीं दिख रहा है, यहां देखिए तो यहां पे आपको ये लाइन ऑफ कंट्रोल नजर आ रही है। ओके, अगर इसके जस्ट बॉर्डर पे देखें तो यहां पे आपको उरी नजर आ रहा है। अगर इस साइड चले जाएंगे तो लीपा, थोड़ा और आगे चले जाएंगे तो इस्लामाबाद प्रॉपर आपको बहुत से सेक्टर्स दिखाई दे रहे हैं, नौशेरा इंडियन साइड पे। तो यहां पे उरी में यह अटैक किया गया था। तो उसके बाद जब हमारी तरफ से सर्जिकल स्ट्राइक्स हुई तो सर्जिकल स्ट्राइक साइमल्टेनियसली बहुत सी जगहों पे हुई। हमारे चॉपर्स ने हमारी फोर्सेस को लाइन ऑफ कंट्रोल के पास ड्रॉप किया और हमारी फोर्सेस अंदर गई और जाके उनके जो भी दहशतगर्द थे उनको भगवान के पास पहुंचा दिया। अब ओवरऑल इस उरी अटैक को सेलिब्रेट करने के लिए, शायद इसकी पांचवी वर्षगांठ को सेलिब्रेट करने के लिए एक Major terrorist attack प्लान कर रहे थे ये आतंकवादी, और इसीलिए इन्फिल्ट्रेशन के अटेम्प्ट्स लगभग 18 या 15 सितंबर के बाद से ही बहुत तेज शुरू हो गए थे। लेकिन चुमारी चूंकि हमारी indianarmy यहाँ पे मुस्तैद थी, उसके चलते यहाँ पे ये दो आतंकवादी जो कि अभी घुसने की कोशिश कर रहे थे, इनमें से एक को मार दिया गया है, एक यहाँ पे कैप्चर कर लिया गया है। अब सबसे खास बात यहाँ पे यह है कि जिस पर्सन को यहाँ पे कैप्चर किया गया है, अली बाबर पात्रा, इसने साफ-साफ बोल दिया है कि ये पाकिस्तानी पंजाब ओकरा प्रोविंस का है। ओवरऑल इसको मुजफ्फराबाद में ट्रेनिंग दी गई है। मुजफ्फराबाद पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर में ही पड़ता है। आप बोलो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर क्या है सर? तो ये जो पूरा का पूरा जो पतली स्ट्रिप दिख रही है ना यहाँ पे, ये वाली, ये पाकिस्तान ऑक्यूपाइड स्ट्रिप है। इसके ऊपर चले जाएंगे तो इधर गिलगित बल्तिस्तान प्रोविंस आ जाएगी। तो ये हम कह सकते हैं कि इंटरनेशनल स्टेज पे India के लिए अपॉर्चुनिटी है। इस पर्टिकुलर बाबर अली पात्रा का इस्तेमाल करके India पाकिस्तान को इंटरनेशनल स्टेज पे ह्यूमिलिएट कर सकता है। ओवरऑल वैसे तो अब जैसे कि ये अजमल कसाब था, अजमल कसाब को पाकिस्तान बोल रहा है कि ये India का था, और जबकि साफ-साफ ये पता है कि वो पाकिस्तान की तरफ से आया था। सिमिलरली यहाँ पे अली बाबर पात्रा को भी India के दिखाने की कोशिश करेगा पाकिस्तान। तो ओवरऑल India को यहाँ पे एक इंटरनेशनल इंक्वायरी भी अगर बैठानी पड़ जाए, जिसके चलते कुछ इंटरनेशनल एक्सपर्ट्स आए और वो ओवरऑल अली बाबर पात्रा का इन्वेस्टिगेशन करके ये पता करने की कोशिश करें कि हाँ भाई कहां से आया है, और इंटरनेशनल स्टेज पे प्रूव हो जाता है कि ये पर्टिकुलर बंदा पाकिस्तान से आ रखा है, तो शायद ग्रे लिस्ट से ब्लैक लिस्ट में पहुंचाने की जो जर्नी है आपकी पाकिस्तान को काफी आसान हो जाएगी। और ओवरऑल ये जो तालिबान आया है अफगानिस्तान के अंदर, इस प्रकार के जो टेरर कैंप्स हैं जो कि पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर में चल रहे हैं, एक मेजर चंक को शायद अफगानिस्तान की धरती पर ट्रांसफर कर दिया जाए, या हो सकता है ट्रांसफर करने की प्रक्रिया शुरू भी कर दी गई हो और आगे आने वाले समय में कुछ ऐसे टेरर अटैक्स देखने को मिले। तो ये एक छोटी सी न्यूज है यहाँ पे। अब इसमें आप कह सकते हो कि India के लिए एक विक्ट्री भी है और India के लिए एक हार भी है। विक्ट्री ये है कि हमारी indianarmy मुस्तैद है और ओवरऑल जो भी इन्फिल्ट्रेशन अटेम्प्ट्स होंगे उनको हम फॉइल कर सकते हैं। पहली बार क्रॉस बॉर्डर इन्फिल्ट्रेशन को रोकने के लिए यहाँ पे इंटरनेट बैन लगाया गया है, तो I hope कम से कम अब इसको क्रिटिसाइज ना किया जाए। At the same point of time हमारे लिए दुख की बात यह है कि जितने भी अटैक्स हैं ये सब पाकिस्तान से ओरिजिनेट कर रहे हैं और हो सकता है आगे आने वाले समय से अफगानिस्तान से ओरिजिनेट करें। तो ऐसे अटैक्स जो दूसरी कंट्रीज से ओरिजिनेट कर रहे हैं उनको रोकने के लिए India क्या कर सकता है? India के पास ऑप्शंस बहुत ज्यादा आप कह सकते हो लिमिटेड हैं और बहुत ज्यादा अनएथिकल है। अब या तो हम बलूचिस्तान नेशनल आर्मी को ही सपोर्ट करना शुरू कर दें जो कि पाकिस्तान के लोगों के अगेंस्ट और उनकी आर्मी के अगेंस्ट बॉम्ब अटैक करते हैं। अब आगे क्या होने वाला है क्या नहीं होने वाला, हम तहरीक तालिबान को सपोर्ट देने लगे, लेकिन टेररिज्म को सपोर्ट करना India की पॉलिसी नहीं रही है। तो आगे आने वाले समय में इंडियन गवर्नमेंट कैसे रिस्पॉन्स करेगी, अफगानिस्तान में तालिबान का क्या रवैया होगा, इन सब चीजों के चलते चीजें आगे थोड़ी क्लियर होंगी। तो इस न्यूज का छोटा सा एनालिसिस था। I hope आपको कुछ ना कुछ यूजफुल यहाँ पे जानने को मिला हो। वीडियो को लाइक और शेयर किए बिना मत जाइएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, हर चीज का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है और हो सके तो ज्वाइन बटन दबा के हेल्प करें, that is definitely very helpful. Have a great day friends, good bye.